है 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 वेल्कम टू मैं चैनल तो देखिए आज मैं फिर से आपके लिए नहीं चीज लेकर आई हूँ जो आपको काफी पसंद आने वाली है और आप लास तक देखेंगे न तो इसमें मैं आपको है न क्योंकि मुझसे ना एक कमेंट आया था कि आप एना ऐसी बोलत से बना हुआ है तो चलिए फटा-फट से शुरू करते हैं तो देखिए बनाने के लिए हमें क्या करना होगा कि हम इतसे लेंगे और इस तरह से नौट लगा लेंगे ठीक है फिर एक दो तीन चार पाच चैन लेंगे लास्ट वाली चैन में डालेंगे और यह राउंड बना हाफ डबल क्रोश्या बनाना शुरू कर देंगे ठीक है तो इसमें जो हमें हाफ डबल क्रोश्या बनाने है वह बारा हाफ डबल क्रोश्या बनाने है ठीक है तो बारा हाफ डबल क्रोश्या बनाके फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि आगे हमें क्या करना है ठीक है तो यह देखिए हमने इस तरह से 12 बना लिये हैं और यह लास्ट में यही पर डालके हम इसे जोइंट कर देंगे ठीक है अब इसे रखते हैं हम और मैंने यह इस तरह से पूरे बना के रख लिये हैं यह देखें इसमे जो हमारे डबल करोशें हैं वह पन्दरा है तो इसमें हमने वह शे बनाए हैं हम इसमें जाइन जाइन कैसे करेंगे इस तरह से डालेंगे और इसमें से किधर साइड से भी, यह देखे, एक में लेंगे एक इधर में और इसमें सिम्पल क्रोश्या बना देंगे ठीक है फिर अगली वाली चैन में डालेंगे देखे इसकी भी अगली चैन में डालेंगे और इसनों में सिम्पल क्रोश्या इस तरह से बना देंगे तो यह देखे इस तरह से यह जुड़ जाएगा ठीक है उसके बाद में एक चैन लेंगे फ इसके अंदर डालेंगे और इन दोनों को दो चैन में इसी तरह से करके दो सिंपल क्रोशिया बना लेंगे यह हम इस तरह से हैं हमने यह बारा क्यों लिए है क्योंकि हमें जो यह उपर वाले गोला है वह हमने छे जॉइंट किया है अगर आपको चोड़ा बनाना है ज्यादा तो आप उतने ही बड़ा ए बना लिए और 6 की जगह आपको साथ बनाने है तो यह चोड़ा ले लिजे आपको 8 बनाने है तो यहाँ सोलव क्रोश्या ले लिजे तो उस तरह से यह बना ले जे फ फिर से आब हम यहां पर एक टी में आव 이 ओ डालेंगे और यह इदर से, ठीक है, फिर अगलेंगे, ऐसे ही जैसे हमने ये तीन जोइन के हैं, तो ये देखें, ये हमारा है ना, मैंने बना के जहां से शुरू किया था ना, देखें, यहां पे जहां से शुरू किया था, वहीं पे डालके इसे ना, मैंने कट कर दिया है, और अब देखें, य उसमें न आप कोई भी ले सकते हैं आपकी मर्जी जो आपके पास अवेलेबल हो वो ठीक है इसमें कोई से भी इसमें डालेंगे और इसे पहले नॉट लगा लेंगे यहां पर और नॉट लगाके ये इस तरह से सिंबल करोश्य बना बना लेंगे फिर इसे इतना कहींचना है ठीक है इस तरह से खीच के एक बार देखे ये किरोशे के उपर हो गया ये दो बार तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा और ये बारा ठीक है बारा बार ये हमने इसके अंदर ले लिया है उसके बाद हमें क्या करना है देखे इस तरह से दो फंदे निकाले फिर ये लिया फिर दो फंदे निकाले फिर ये लिया और फिर से दो फंदे निकाले इस तरह से दो दो करके ये सारे फंदे हम निकाल देङे इस तरह से ठीक है ये देखिए ये लास्ट तक हम सारे दो-दो करके ये Ц Cant निकाल देङे और लास्ट में ये तीन फंदे हैं इन तीनों को निकाल देगे उसके बाद में हमें एक चैन लेए दो चैन दो चैन लेए और इसे हमें आगे की तरफ नहीं बुनना है अब हम इसमें न देखे दो, तीन, चार, पाँच ऐसे चेन ले लेंगे और जो ये अगल पीछले वाला ये है इसमें डालके हम इस तरह से ये ये देखे एक सिकेर ये हमने न पाँच चेन ले ली थी और ये इसमें डालके पहले एक सिंपल क्रोश्या बना लेंगे फिर इसे इस तरह से खीचेंगे और यहां पर जैसे हमने पहले बारा बार ये फंदा क्रोश्या के उपर लिया था ऐसे ही बारा बार यहां पे भी ले लेंगे तो यह तीन हो गया चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा और यह बारा ठीक है अब इसे भी हम ऐसे ही दो दो करके ऐसे निकाल देंगे यह देखे इस तरह ठीक है यह भी ऐसे ही निकालेंगे फिर से पाँच चेंड लेंगे और फिर इसके पीछे वाले में जाएंगे ठीक है तो यह देखिए इस तरह से यह हो जाएगा ठीक है यह हो गया फिर इसके पीछे वाले में इसमें होगा फिर इसमें ऐसे ही यह पूरे में बना लेंगे तो पूरे में बना के फिर दिखाती हूँ आपको तो यह देखे यह लास्ट तक हमने इसी तरह से पूरा बना लिया है यह देखे ठीक है अब यह लास्ट में पांच चैन लेके और यह न इसके अंदर को ये एक में थोड़ा सा हटाएंगे और इसके अंदर को ऐसे डालके यहाँ पे ही इसे जोइन करके कट कर देंगे ठीक है तो ये देखे ये इस तरह से पूरा हो गया अब हमें इसमें क्या करना है देखे दूसरा कलर लेंगे और इस तरह से नॉट लगा लेंगे नॉट लगाने के बाद देखे ये जो हमारा डिजाइन है उसके कोने पे जब हम इधर साइड से ऐसे देखेंगे तो आपको ये देखे ये फंदे दिखाई दे रहे है ये फंदे दिखाई दे रहे है तो इसमें से लास्ट वाला जो ये साइड फंदा है उसमें डालके इसे जोइंट कर लेंगे ठीक है फिर अगले वाले में डालेंगे और एक सिंपल क्रोश्या फिर उससे अगले वाले में डालके फिर से सिंपल क्रोश्या ऐसे ही इसमें सारे में डालके एक एकना सिंपल क्रोश्या इस तरह से बना लेंगे ठीक है यह देखें यह देखें यह देखें यह वाले जो दिख रहे हैं आपको पंधिर यह उपर की साइट में इन सब में डालके हमें यह सिंपल क्रूशियां बनाते जाना है अब यह लास्ट है इसमें भी डालके सिंपल क्रूशिया बना लेंगे तो यह बन गया देखें यहां तक अब हमें क्या करना है इसी के इसमें डालके जो यह डिजाइन हमने यहां पर डालके रहना था ना इसी में डालके एक बार फंदा क्रूशिय के उपर लेंगे फिर इसी को चाहि को देखे इस तरह से यह पांच हो गए पांच होने के बाद आब हमें क्या करना है यह देखें इन सब को हम एक साथ इस तरह से निकाल देंगे ठीक है फिर हम ना फिर से देखे यह जो इधर वाला है यह ना यहापे इसमें डालके फिर से पाँच फंदे ऐसे ही किरोशे के उपर लेंगे तो यह दो बार हो गए यह तीन चार पाँच ठीक है और इन सब को हम एक साथ ऐसे निकाल देंगे ठीक है अब हम देखे यह वाले फंदे आपको फिर से दिखाई दे रहे हैं यह यहापे इसमें इस तरह से फिरस्ट वाले में डालके simple crochet फिर उससे अगले वाले में simple crochet ऐसे ही पूरे में हाँ तक हम simple crochet बना लिए ये देखिए इस तरह से हमने इसमें simple crochet ये बना लिया है अब हम इसमें फिर से हाँ पर डालेंगे 5 बार फंदे कि रोशे के ऊपर लेंगे ये एक बार हो गया 2 3 4 और ये 5 ठीक है अब इन सब को एक साथ इस तरह से निकाल देंगे फिर हम अगले वाले पर जाएंगे और इसमें भी ऐसे ही 5 बार फंदे कि रोशे के ऊपर लेंगे ये 2 3 4 ये 5 ठीक है और इन सब को हम एक साथ ऐसे निकाल देंगे ठीक है उसके बाद में देखे फिर से ये फंदे दिखाए दे रहे हैं तो इन में हम डालके ये थोड़ा सा है ना बस फर्स्ट वाले में डालने में हमें थोड़ी सी दिक्कत होती है क्योंकि ये फर्स्ट वाला होता है ना तो डालने में थोड़ा सा परिशान करता है और ये देखे अब ऐसे ही सिंपल क्रोशय बना लेंगे और फिर ये पफ बनाएंगे और उपर की साइड में फिर से ना सिंपल क्रोशय फिर दोनों तरफ पफ फिर simple crochet फिर puff तो यह पूरा बनाके फिर दिखाते हो तो यह देखिए इस तरह से हमारा यह complete हो गया है और complete होने के बाद यह देखिए अब हमने चाहां से यह शिरू किया था ना वहाँ पे डालके इसे joint कर देंगे ठीक है तो यह इस तरह से हमारा पूरा हो गया अब हमें क्या करना है देखे इधर साइड से पीछे की साइड से लेंगे और ये दूसरी साइड से निकाल के हम यहाँ पे एक सिंपल क्रोशय बना लेंगे और फिर एक दो तीन तीन चैन लेंगे और ये देखे हर एक जो हमने सिंपल क्रोशय बनाया था ना उसमें पीछे की स साइड से दाला दूसरी साइड से निकाल लिया और यह डबल क्रोशया बना लिया तो इस तरह से हम यह पूरे में डबल क्रोशया बनाते जाएंगे ठीके जो यह हमने सिंपल ख्रोशया बनाये देना उनमें पूरे में इस तरहें से हम इस डबल क्रोश या बना भी इस तरहें से डालना हैं और यह बना भी समण डालना हैं और यह नास डाला आ गया इस पे बनना गेंगे लग शुना करेंगे बना गें फिर पउस हमें रहते हैं यह देखेंगे बनाते जाएंगे ठीक है तो पूरे में बना के फिर दिखाते हूं तो ये देखिए मैंने जो बनाया है वो यहां से शिरू करके और ये इस तरह से पूरे में डबल क्रोश्या बनाते गए हैं और ये जो लास्ट वाला है ये मैंने छोड़ दिया है ठीक है इसमें मैंने डबल क्रोशय नहीं बनाया है ठीक है अब हम इसमें न क्या करेंगे यहीं पर अब देखिए इस तरह से डालके एक सिंपल क्रोशय बना लेंगे एक दो तीन चार चार चैन बनाएंगे और जो हमने यह सिंपल क्रोशय बनाया था इसमें डालके देखे दो बार यह से फंदे क्रोशय के उपर लेंगे और जो यह सिंपल क्रोशय बनाया था इसमें डालके हम एक टिपल क्रोशय बना लेंगे फिर इसी में डालेंगे और एक डबल क्रोशय बना लेंगे ठीक है उसके बाद में फिर से हम च चार चैन लेंगे और चार चैन लेके देखे इस में डालके लास्ट वाले में एक टिपल क्रोश्या बनाएंगे और फिर से इसी में डालके एक डबल क्रोश्या बनाएंगे इस तरह से फिर से चार चैन लेंगे दो बार बन दे लेंगे और ये इस तरह से एक टिपल क्रोश्य और फिर इसी में डालके एक डबल क्रोश यह इस तरह से बनना शुरू हो जाएगा तो इसमें हमें जितनी लंबी इसकी जो पकड़नी होती है उपर की परस की वह बनानी है तो उतनी ही लंबी हम बनाएंगे जितनी हमें यह बनानी है तो इस हिसाब से पूरा बनाके फिल में इस तरह से मैंने यह इतनी लंबी बना ली है आपको जितनी बड़ी बनानी है आप हिसाब से बना लेना अगर मैं आपको बताओं तो मैंने इसमें यह जो डिजाइन है वह बारा बनाए है ठीक है और इससे हम दूसरी साइड जहां पर हमने यह डबल क्रोशे की चैन बनाई थी ना वहां पर डालके इसे इस तरह से जाइन कर देंगे दो बार अच्छे से इसे ठीक है अब देखे यह हमारा इस तरह से बनके तयार हो गया है ऐसा ही सेम मैंने दूसरा भी बना लिया है यह और सेम तो सेम हमने इसे बनाया है अब हमें इसमें क्या करना है वह मैं आपको दिखाते हूं इसमें हम क्या करेंगे देखे सीधा सीधा जो यह डबल क्रोशे है इस पे हम ये इस तरह से रखेंगे ऐसे तो ये देखे दोनों दनी हो गए हमारी यहाँ पे और इसे इस तरह से हम जोइन करेंगे तो ये हम यही वाले धागे को ले लेंगे इसे कटने ही करेंगे और इसे जो हमें जोइन करना है वो देखे हर एक चेन में डालते वे ये देखे इस तरह से हमें ये जॉइन करना है तो ये देखे एक बार इस चेन में और एक दूसरी चेन में दोनों चेन में हमने डाला है और ये सिंपल क्रोश्या बना दिया फिर दोनों चेनों में डाला है फिर सिंपल क्रोश्या बना दि ठीक है और ये देखे इस तरह से ये जोइंट होना शुरू हो जाएगा ठीक है तो ये पूरे में जितने भी ये डबल क्रोश्या है आप itu ये ये लास तक बनाना है जहां तक हमने ये बाले double crochet बनाए हुए हैं और दोनों में और फिर हम इसे दिखाते हैं कि आगे कैसा लगेगा तो ये देखे ये पूरे में हमने ऐसी ही कर लिया है तो ये ये लास्ट में हमने ऐसी ही कर लिया ए अब आप खुद देखे कि यह हमारा कितना अब आप प्यारा सा पर्स बनके पूरा यह मैने न यहां पे न इसमें कोई मैने न यहां पे लगाई है उसका कारण है कि मैने इसमें यहां पे लगाई है तो आप नॉर्मली बटन लगाई है यहां पे लोग लगाई है इसमें लगमेंट करके जरूर बताना इसी तरह के न बहुत सारे पर्स और भी बहुत सारे चीजें मैंने न अपने चनल पर बताई हुई है तो आप न वहां पर जाके न वह भी जोटा नहीं देख सकते हैं तो यह पर्स कोई छोटा नहीं है और इससे भी बढ़ा हुआ है तो मैंने वह भी आप उसके नहीं उससे भी बढ़ा बताया हुआ है तो आपको यह कैसे लगा मुझे बढ़ा यह बना सकते हैं मिलते हैं एक नहीं वीडियो के साथ बाई एवरीवन एं थैंक्स वर वाचिंग